कि हलो फ्रेंड्स आपका अपने चैनल के 90 स्वागत हैं सभी फ्रेंड्स को मेरी तरफ से अर्दिक बताई मैं आप लोग के लिए लेकर क्या हूं रेलवे का साथ इंपॉर्टन कुश्चन जो कि पूछे भी गये हैं और आगे पूछे आजाना बहुत ही जरूरी है इनको देख लीजिए ठीक है पेपर के पहले दिने से पहले आप इसको जरूर देख लीजिएगा एक बार वेरी इंपॉर्टन कुश्चन है यह मान के चलिए आई अप कुश्चन है ठीक है यह आपका जो है आयमफी कुश्चन है ठीक हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को है की की है पहला है कि इतिहास का पिता कि से कहा जाता है तो इसकांफर हो जाएगा हेरो डोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है अगला प्रस्था है कि मानो जीवन की घटनाओं का लिखित वरणन क्या कहलाता है मानो जीवन की घटनाएं जो भी घटनाएं घटित होती है उनका जो लिखित वरणन होता है वहां क्या कहलाता है तो उसे हम लोग कहते हैं इतिहास कहते हैं आगे हैं पुरा पाफार यूग में मानों की जीवका का मुख आधार क्या था यानि जो पुरा पाफार यूग है उसमें मानों की जीवका यानि जीवन जीने के लिए कि उसका मुख आधार क्या था था पहले सिकार करना था आगे क्या है आग का कि आविश्कार कि यूग में किया गया क्या किस यूग में हुआ तो पूरा पाफाल काल में यानि फुरुवात में ही आग का विश्कार हुआ था देखे आगे क्या है कि अगला प्रश्ण है कि पहिये का अविश्कार ठीक हैं अगला प्रश्ण है कि पहिये का जो है अविश्कार पहिये का अविश्कार किसी युग में हुआ है तो यहां नव पाफाल युग में हुआ है अगला प्रश्ण अग्ला प्रस्ण है कि फिंदु की घाटी सभेता में सरव पर्थम घोड़े के और फेफ कहां मिले है तो यह मिला है सुरु कोट दा में ठीक अगला प्रश्ण हम लोग देखते हैं कि फिंदु घाटी सब्वेता के लोग लोगों का मुख्य व्यावसाय क्या था यानि उनका जो व्यावसाय यानि व्यापार क्या था उनका मेन बिजनेफ क्या था तो उनका मेन बिजनेफ व्यावपार करना ठीक है व्यावशाय व काम का करते थे व्यापार करके वह अपनी जीविका को चलाते थे अगला प्रश्ण है फिंदु की घाटी सब्वेता में घर किसे से बने थे यानि कि वहाँ पर जो है किसे बने हैं जैसा कि अभी मिला भी है सक्षाद भी मिला होँःपर क्या इंटो फें वहाँ पर घर कशा निर्माड हुआ था अगला प्रश्ण यह कि भारत का सबसे पुराना बांध कौन फा है सबसे पुराना बानध कौन फा कौन फा है यह वहत ही आंबी कुश्चन रहा है बहुत जादा है पूंचा जाता है तो सब्सक्राइब छाइब कि उना इस्तापित किया गया अगला कि किसा सक्क ने और आवंती को जीत कर मगत का हिश्चा बना दिया था तहीं provide शिसुनाग न reminds जीत करके जो है समिक्सा प्रष्ण है जो श्ड़सिए earnest Are You राजी कौन था यहां पर बताना है कि जो छटी फटब्दी थी वहां पर भारत का सबसे सब्सक्राइब फटब्र राज जिया कौन था तो अन्वर्हों जाएगा मगद आगे हम लोग क्या से घोके फाफक को सुन्य के यहां सिना क यहां यहां द॥ार किन्य नियामित और अपनी सिना को अस्थाइट तो प्रदान क्या टा एनिए अपने फेना में जो है एस्थाई सासकों का नियुक्ति किया था आगे है कि ग्रह पती का क्या आर्थ है आगे है ग्रह पती का क्या आर्थ है तो आंतर हो जाएगा धनी किसान पहले क्या था ग्रह पती उसे बोला याता तो धनी किसान था ठीक है धनी किसान जिसके पाफ जो है अगला है कि वियर्थई के द्वारा थीक है 20 का पर्थम चर्थ कह द्वारा और कहा है थापिट किया तो प्रस्थ्मिंए नचा अगए था कि महा जन्पदों का व देख का हुआ था तो उक्षटी फत्वा capsule में हूआ प्रश्ट है कि किफ जैन में किफ जैन ग्रंत में 16 महा जयनपदों का बर्डन है जो अंगुतर निकाय से थोड़ा अलग है तो क्या हो जाएगा भगवति शुत्र ठीक है आंफर क्या हो जाएगा भगवति सुत्र ठीक है तो यहां बंसापर हो जाएगा भगवती सूत्व जो ईसका राइट अंफर हो जायाएगा अब लोग आगे चलते हैं आगे हैं कि भारत में ठीक है पहला यूरोपी आक्रमढ किस के द्वारा हुआ तब से पहले जो आक्रमढ हुआ था युनानियों के द्वारा सबसे पहले आकरमण हुआ था आगे है कि हड़ापा की सब्वेता की खोश अप्रतम केमने किया था तो दयाराम फाहनी ये बहुत यादा मुझा जाता है कि दयाराम शाहनी ठीक है तो दयाराम जो है वो हड़ापा ठीक है इसको ऐसे याद के लिए न काली बंगा जो है वह राजस्थान में है ठीक है तो यहां पर यह याद हो जाएगा काली बंगा ठीक है राजस्थान के राजस्थान में ज्यादा गर्मी होती है ठीक है तो यहां पर गर्मी अधिक होती है तो गर्मी होने के कारण सब लोग काले काले हो जाते हैं तो यहां के जो बंग है ठीक है बंग माने आदमी मान लोग परकार से ठीक है तो वो कैसे हो गए काले हो गएं तो यहां पर कैसे याद हो जाय है काली बंगा ठीक है काली बंगा राज्यस्थान में इसका आन्सवर जाएगा आगे है कि हलापा की खोज की सथान में हुई थी किस वर्स में ज़रता हए lucy के इस अस्थान से प्राप्त हुआ कि फफ्थान से जो प्राप्त किया गया है तो हडपा जो है वहाँ गुजरात के करीब है ठीक है जैसे कि हमारा मांचित्र गयरा आप देखेंगे हमारे पिछली वीडियो में आप लोग को मांचित्र के द्वारा भी बताया गया था और अभी नई वीडियो आने भी वाली है कि इसमें इंडिया का पूरा मैप आप लोग को समझाए जाएगा कि कौन फाराज कहां पर इस्थित है ठीक है तो पूरी फिच्वेफन के फारत में उसको दिखाया जाएगा ठीक ह होगा उन सबी चीजों को यहां पर हम लोग डिसकस करेंगे ठीक है तो आप इस यहां पर आंसर क्या हो जाएगा ठीक है और अधिक वीडियो देखने के लिए दूपर आई बटन दिखाई देर रहा होगा फ्लीज उसको आप क्लिक करके और इसके पिछली वीडियो को आप देख पकते हैं ठीक है और भी बहुत फारी वीडियो बनाई गई हैं जो कि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट वह आप लोग उससे देख पकते हैं ठीक अब हम लोग आगे क्यों चलते हैं आगे हमारा क्या है कि फिन्दु सबटा में एक बड़ा अस्थाना गार मिला हुआ क थाए तो सबसे पहले जो देषास यहां पहली के जो-स्यू यानि पहले की जो है मुंनुका चटर अंकित किए ऐए तरहां आगे हमग dwakach कि मोहन्य नाम फिक शकी अधा है तो मिरतकों का टीला अनसर हो जाएगा मिरतकों का ब्राइड नाम पर म्हाब्तों पर किस पसू का प्रखंण सरवाधिक हुआ है तक तो यहां पर सभसे पहले भयल का प्राइड़ का about था यदि आप लोग चाहें ठीक है सुरू में जो आप लोग का हुआ क्या था कि सुरू में हम लोगों ने आग पैदा कर लिया लेकिन अब खाने के लिए जो जोताई के लिया आपके और खाने केलिये राफन पैदा किया पके आगे चलते हैं कि फिंदु Shebeta का का कौन फाफथान भारत में घ्थीक है तो यहां पर हमारा सरिष लोथल है वहाँ पर जो हमारा सन भीदता का अफथान हिफ्थीस ए जो कि गुजराद में एक है आगे कि और हम लोग चलते हैं कि भारत में के ओब the सब्सक्राइब की संस्कृति से प्राप्त हुए हैं आगे हैं कि किस फाफन को उग्रफेन कहा या था तो महापदमनंद को ठीक है व्याद कहले ना महापदमनंद को जो है वहाँ और उग्रफेन के नाम पे जाना याता था ठीक है यह बहुत इंपोर्टेंट है कि उग्रफेन बारद आने सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहाफ कार कौन था तो यहाँ पर बताते हैं हेरोडोट मैंने पहले बताया कि जो हिस्ट्री के जनम दाता था ठीकित ना इसी को हेरोडोट के नाम पे जानते हैं तो यही जो है वहां सिकंदर के फात्मे भारत आया कि आगे क्या है कि कासी और लिछवी का विले मागद फ़र्मराज में किसने किया यानि काफी और लिछव इन दूनों को मिला अब इसके पहले कोशन भी आ चुका है धिक है उसको याद रख लेना आजाद वत्त्रोग का उपनाम क्या था यहनि उपनाम माने इसको कुडिक के नाम फे जना आता था ठीक है कुलिक यह याद रखना most important है कुलिक के नाम से इसको जाना याता था आगे कहा है अजाद फत्रु किस धर्म का अनुयाई था जो अजाद फत्रु था वह बहुत धर्म का अनुयाई था अनुयाई मने होता है मानने वाला ठीक है अनुयाई मनलब होता है मानने वाला ठी इससे याद रखना आगे कहा कि अजाद फत्र की हत्ता किस ने की थी तो एजाद फत्र की जो हत्त subst Technical ने की थी किस ने किया था उधा ही yours कि आजाज फत्रु गद्धी पर कब बैठा आजाज फत्रु जेवा गद्धी पर किस इसबी में बैठा तो 429 इसबी में आजाज फत्रु गद्धी पर बैठा आगे है कि घानानंद के बाद सासन किसने प्राप्त किया तो घानानंद के बाद में चंद्रकुप्त मौरे ने जो है फाफन प्राप्त किया अभी एक अगले वीडियो में भी हम लोग चिल आने वाले हैं अभी आप लोग बता जाएगा जो भारत में आने वाले राज करने व परत कर दा encontrar गडबीच्व को पूरी पूरी जानकारी दी जाएगी इसके बात में लोग नभीन काल में आ जाएगे तिक आगे क्या है कि coming C तो एक रामायड है महाबायत वेद और पुराण ठीक है यह हमारी जो है पहुतियादा पवित्र पुफ्त के हैं हिंदु धर्म की आगे कहा कि मांडा किस नदी परिफ्तित है तो मांडा जो है वह चिनाब नदी परिफ्तित है ठीक है चिनाब ठीक है मांडा मांडा ठीक है किस तो चिनाव नधी प इफ्थ्थित संतों अगला प्रश्ण नोitute की नदी परुपट को अपने पेंड लगाने के अब इसके ट्रिक के बन फ़क्ती है कि हम पेंड लगाने करने गए कहां पर फतलू चुपन नदीप याद कर लेना ठीक आगे क्या है कि फिंद्व सब्टा में की फफ्थान पर घरों में कुऊं के अफेस प्राप्त में तो सबसे पहले गेहु और जोगो बोया गया था हडपा की समकालिन अब सभ्यता रंगपूर कहां है ठीक है रंगपूर जो है हुआ समकाली सबहता ति रंकपुर कहा है वह सवराश्ट मेंसित है ठीक है आगे क्या है कि हरापपा और मुहां जोड़ो खौज किसने कराई किस ने कराई अब यहाँ पर की के बारे में पलभ रहा है कराई के थीक के माता की सक्ति पर एंठी पर वह ज्यादा भरोफा करते थे ज्यादा ड्राइब उनके उपर विस्वाफ घत थे आगला प्रस्ण है कि हलपा के साँम्या मैं मोहरी किस्से बनी थी प्यावली वह अटार मनें ठीट लगाना वाला यंत्र उसके द्वारा उसन सब्सक्राइब एक यह पर किया है कि मोहन जोदलो इस समय कहां इसी था तो कहां पर इस थी था है आगला है अध्वैत का फाफण किसमें प्रतिप uważ denied तो कावन हैं फांकराचारे ने इसका प्रतिपादन किया had विव्जुत द्वाद का फिदान किसने प्रतिपादन किया था तो रामा अनुच्ण ने इसका रखान कहां और कभ हुआ था था तो To Just gotta ले पाल में हुआ था नेपाल के लुम्बुनी नामखप्एर में हुआ था 500 लूंबनी नामकच फैर में हुआ था अगला प्रहूं गौतम व्द्ध को ग्यान की प्राप्ति हुए थी अगला प्रश्न है कि गौतम बिद्ध कि मिट्व कहां और कब हुए थी उनकी मिट्व उत्तर प्रदेश के कुसी नगर में हुआ था और किसन में हुआ चार सो तिरासी इसा पूर्व इस वी के पूर्व में जो है सा मसी के जर्म के पहले इनकी मिर्ति हो गई थी अगला प्रशन की गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेव कहां पर दिया था तो इन्होंने धर्मोपदेव दिया था अगला प्रशन देखते हैं कि बौध का साब्दी करते क्या होता है बौध का मतला होता है प्रकास वान अगला है कि बौध गौतम बुद्ध ने अपने देव कि भासा में तो पाली भाफा में दिया गया है आगे हम लोग देखते हैं कि जाता कता है कि धर्म से समंदित है तो कि जयान धर्म के अनुसार कुल किते हैं तीर संकर से चावबिष में तीर संकर से हैं अगला हम लोग देख लेते हैं कि अब लोग को बीडियो अच्छी लगई तो प्लीज वीडियो को एक लाइक बनती है और आप वीडियो को लाइक करिए और आप एक काम करिए और अंडे वीडियो आप लोग को पाना है तो उपर के आई बेटन में आपको वीडियो मिल भी जाएगी ठीक है और आपको करना क्या है चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ठीक है यदि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो जैसे ही हम कोई बीडियो नहीं डालते हैं वैसे तो यहां पर रोज डाली आती है लेकिन जैसे बीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके मोगल ने पहुँचाएगा और उसको पढ़िएगा ठीक है और आप उसको पढ़कर के जो रेलवें पर को बढ़िया तरीके पर कर सकते हैं यह स्पीड यह मानके चलिए आप लोग को सब कुछ आता होगा लेकिन यह स्पीड रिवीजन के तौर पर आप लोग को करा गया है तो इस वीडियो को पर जाने के टाइम जरूर देखिएगा जिससे आप लोग को बहुत ज्यादा है पेपर में हंडर्ट प्रेट gray फिर्टिक हें के सप्षाफ इसमिया से कुष्चन करीब 10 ज्रूर मुख्य जाएंगे साथा कुष्चन आपके पेपर पक्का आजाएंगे ठीक दोफ्तों तो तब तक लिए चलते हैं आप मिलते हैं अगले वीडियो में नए कुछ कुछन के फात में तो चैनल को सब्स्राइब करेगा वीडियो को लाइक करेगा तब तक लिए गुडबाई